Friends, welcome back to my channel. Hope सब सब बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं जो आपसे शेयर करने वाली हूँ वो कोकोनट की गुड़ वाले पेड़े, वो भी tips and tricks बताने वाली हूँ। तो दिवाली आ ही गई, अभी तक आपने दिवाली की तैयारी नहीं शुरू की तो आप ये वाली recipe ज़रूर से फॉलो कर सकते हो दिवाली मिठाई के लिए। और फर्स्ट टाइम में आप एकदम परफेक्ट बना के तैयार कर सकते हो अगर आपने कभी बनाया नहीं है। आप विदाउट फेल ये ज़रूर से ट्राई कर सकते हो। विथ tips and tricks बताऊंगी तो इसलिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा विदाउट स्किप करके। मे बी अगर आप स्किप कर दो तो कुछ tips and tricks आप मिस कर सकते हो। तो सबसे पहले क्या करना, अगर आप आपके पास कोरनी है, आप कोरनी से कोलो तो फिर वो तो परफेक्ट बन के आती है। बट अगर बाई चांस आपके पास कोरनी नहीं है तो आप मिक्सर ग्राइंडर का यूज़ कर सकते हो नारियल को कोरने के लिए, तो ग्राइंड करने के लिए। तो सबसे पहले क्या करना, आप अगर आप सुबह नारियल के लड्डू बना रहे हो तो पहले दिन रात, या नारियल के पेड़े बना रहे हो तो उससे पहले दिन रात को आप नारियल को फोड़ के सुखा के चॉप करके रख लो। अगर शाम को बना रहे हो तो सुबह के टाइम पे आप नारियल को फोड़ के चॉप करके अच्छे से सुखा के रख लो। फिर क्या करना, मिक्सर में आप उसको धीरे धीरे चलाना, एक बार में आपको उसको ग्राइंड नहीं करना है, एकदम धीरे धीरे करना है। और जब वो देखो कि आप सूजी जैसा हो गया है, थोड़ा दरदरा है, उसको निकाल के कढ़ाई पे डाल दो। कढ़ाई के डालने को थोड़ा सा चला लो और फिर उसमें ऐड कर दो गुड़। तो यहाँ पे मैंने एक कोकोनट के लिए 250 ग्राम जैसा गुड़ का यूज़ किया था। अगर आप पर पाउडर है तो पाउडर गुड़ भी यूज़ कर सकते हो, बस मैंने नॉर्मल जो गुड़ होते हैं वही यूज़ किए हैं। उसको फिर अच्छे से मिला लेना। उसमें मैंने डेढ़ कप जैसा दूध भी ऐड किया था। अगर आपके पास खोया है तो खोया ऐड कर सकते हो, मैंने नॉर्मल दूध ही ऐड किया था। फिर मैंने दो इलायची के दाने ऐड किए थे क्रश करके। तक पकाओ जब तक ये कढ़ाई छोड़ने ना लगे। जब अगर आप देखो कि कढ़ाई छोड़ने लगे तो आप उसको चेक कर लो थोड़ा सा बाइंड हो रहे कि नहीं। अगर आप देखो कि बाइंडिंग हो जा रही है तब गैस का फ्लेम बंद करके पाँच मिनट के लिए बस ठंडा होने के लिए रखो। फिर इसको शेप देने लगो। ज़्यादा ठंडा नहीं करना, ज़्यादा ठंडा करोगे तो फिर ये शेप नहीं लेगी। यहाँ पे भी बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, आप अगर बना रहे हो ना तो हाथ में चिपकने के चांसेस होते हैं, तो आप क्या करो, हाथ में तेल या घी ग्रीस कर सकते हो। बट अगर आपको तेल या घी ग्रीस नहीं करना तो अब दूसरा ट्रिक है, आप एक बाउल में पानी रखो, सूखा कपड़ा रखो, दो चार बनाने के बाद आपके हाथ जब चिपचिपे हो जाए, हाथ को धो लो उस बाउल में, अच्छे से सूखे कपड़े से पोंछ लो, फिर बनाना शुरू कर दो। इस तरह से आप बना सकते हो बहुत ईजीली। और मेरे एक नारियल से इतने सारे बन के आए, दो प्लेट थाली बन के आए थे। तो होप सो आपको अच्छी लगी होगी ये recipe. अगर अच्छी लगी तो एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए दिन में नए ब्लॉग में, तब तक के लिए bye, thank you for watching.